कोरोना की महामारी ने बड़े-बड़े परदेशी को शहर से गाउं में आने के लिए मजबूर कर दिया है। आज पूरे चार साल बाद मुकेश अपने गाउं आया है। अपने सपनों को पूरा करने और घर की हालत सुधारने के लिए दस्वी के बाद ही वह मुंबई भाग गया था। वहाँ उसने मोटर मेकेनिक का काम सीखा और आज अच्छा पैसा कमा रहा है। मुकेश की उम्र अभी 24 साल है। उस पर मुंबई का सुरूर देखा जा सकता है। रंगे हुए बाल, गोरा जिस्म, अच्छे कपड़े उसकी शोभा बढ़ा रहे थे। मुकेश अपने घर के बाहर बरामदे में बैठा हुआ था कि तभी उसकी नजर सामने लगे नलपरपड़ी, जहां एक 17 साल की खुबसूरत लड़की पानी भर रही थी। मुकेश की नजरों को मानो कोई जादू सा लग गया था, वही एक तक उसी को ही देखे जा रहा था, उसकी नजर उसका तब तक पीछा करती रही, जब तक कि वह पानी लेकर आँखों से ओ, लणा हो गई, मुकेश ने अपनी भाभी से पूछा, भाभी, ये लड़की कौन ह मैं नहीं पहचान पाया इसे, उसकी भाभी ने मुसिक्राते हुए कहा, ये अपने बगल की तिवारी जी की बेटी मीनू है, बड़ी हो गई है, इसलिए तुन पहचान नहीं पाए, मुकेश को उसका नाम जान कर न जाने क्या खुशी मिल रही थी कि वह मन ही मन उसे अपना बनाने की सोचने लगा, अगले दिन मुकेश फिर बरामदे में बैठ कर मीनू का इंतजार करने लगा कि कब वह पानी भरने आएगी और वह उसका दीदार कर सकेगा, तभी उसकी नजर पीले सूट में चमकती हुई मीनू परपड़ी और मुकेश की आँखे उसे देखती र लगता है कि शहर की लड़किया ज़्यादा खूबसूरत होती हैं, अचानक मुकेश के मुझ से निकल गया, नहीं मीनू, तुमसे खूबसूरत कोई नहीं मीनू शर्मा कर बाल्टी लेकर भागी और मुकेश को होश आया कि उसने क्या कह दिया अगले दिन फिर मुकेश बात करने पहुँच गया और बोला, मीनू, मू, माफ कर दो, मैंने न जाने क्या बोल दिया, जो तुम भाग गई मीनू ने शर्माते हुए कहा, अरे पागल, कोई बात नहीं मुकेश ने कहा, मू, से दोस्ती करोगी मीनू ने कहा, लेकिन मैं और तुम बच्पन से दोस्त हैं बस तुम ही भूल गए मुकेश को लगा कि आग दोनों तरफ लगी है उसने बड़े प्यार से इशारों वाली बात में कहा वह वाली दोस्त बनोगी, गल्फ्रेंड वाली मीनू ने कहा, तुम परेशान करोगे क्योंकि मैंने ऐसा फिल्मों में देखा है मुकेश ने मुसक्राते हुए कहा नहीं, प्यार करूँगा बस परेशान कभी नहीं करूँगा मेरी मीनू, इसी तरह दोनों की प्यार भरी मुलाकाते और बाते बढ़ती गई मुकेश प्यार से कभी मीनू का हाथ छू लेता, तब उसके शरीर में एक अजीब सी सहरन दोर जाती पर है, उभार और कमर की खूबसूरती लड़कों को खीचती उसके कालेज के न जाने कितने लड़कों ने उसे प्यार के लिए मनाया, पर उसके मन में मुकेश के सिवा कोई नहीं वह बस उसी का इंतजार कर रही है एक दिन मीनू को खबर मिली कि मुकेश इस हफ़ते गाव आ रहा है उसकी खुशी का अंदाजा न था उसे लग रहा था कि वह सात्वे आस्मान पर है आज वह दिन आया और मुकेश वापस आया मीनू कालेज से वापस आते ही भागती हुई मुकेश के घर उससे मिलने पहुँची और वहाँ पहुचते ही वह हैरान हो गई मुकेश अकेला नहीं आया था बलकि एक लड़की के साथ आया था जो उसकी पत्नी थी मुकेश ने शहर में शादी कर ली थी मीनू को देखते ही मुकेश ने उससे अपने पास बुलाया और पत्नी से मिलाते हुए कहा, सुनो, यहां मेरी वह वाली दोस्त है, जिसके बारे में मैंने तुम्हें बताया था। मीनु ने भी मुकेश की पत्नी को गले लगाया और कहा, तुम बहुत भाग्य शाली हो, तुम्हें सबसे अच्छा लड़का मिला, जो मेरा दोस्त था। मीनु वहां से भाग्ती हुई आये और बहुत रूई, वह खुद को सम, ने की कोशिश कर रही थी कि वह तो सिर्फ वह वाली दोस्त थी।